दोस्तों वो खबर लेकर आया हूं जिसे जानने के बाद आप थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे, खुश भी होंगे, हैरान होंगे और सबसे बड़ी बात चीन तो इसे देखकर बहुत ज़्यादा ही परेशान होने वाला है, अगर वो हमारे वीडियोस देखता होगा तो।
भाईजान कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
दोस्तों मैंने मॉर्निंग में एक वीडियो बनाकर आपको दिया था और बताया था कि जब RKS Bhadauria साहब, जो कि हमारे एयर चीफ मार्शल हैं, उन्होंने अपनी इसराइल विजिट के दौरान एक शॉर्टी ली थी एफ फिफ्टीन ई एक्स के साथ। और दोस्तों कहीं ना कहीं अमेरिका पहले ही एफ फिफ्टीन ऑफर कर चुका है भारत को, तो कहीं ना कहीं चांसेस ये भी बनते हैं कि शायद भारतीय सेना 36 की संख्या में ही सही इन्हें प्रिक्योर कर ले। जी हाँ, लेकिन दोस्तों यहाँ तक तो ठीक था। उसके बाद एक कमेंट आया कि भैया अमेरिका आप F35 देते हो तो बोलो, वरना यहाँ से निकलो। <laughs> वो कमेंट मुझे बहुत पसंद आया था और देखिए उसी से रिलेटेड एक खबर निकल कर आ गई। दरअसल मैं आपको बता दूं कि जब भदौरिया साहब इसराइल की विजिट पर गए थे तो उन्हें ब्रीफ और उन्होंने शॉर्टी न केवल एफ फिफ्टीन ई एक्स की ली बल्कि उन्हें F35 ने भी ब्रीफ किया, उसके साथ भी उन्होंने शॉर्टी ली। जी हाँ, आप ये इमेज देख रहे हैं ना, ये खासी वायरल हो रही है। इसमें जो इजरायली एयरफोर्स के ऑफिसर हैं उनका फेस ब्लर कर दिया गया है सिक्योरिटी पर्पज़ से। लेकिन इसके अलावा आप देख सकेंगे कि भदौरिया साहब को वो कुछ दिखा रहे हैं और ये जो बैकग्राउंड में फाइटर जेट है ये कोई और नहीं बल्कि F35 है अमेरिका में बना हुआ। जी हाँ, वो उसके बारे में जानकारी दे रहे हैं, उन्होंने जानकारी ली। अब दोस्तों यहाँ पर कई सारे सवाल उठ सकते हैं कि क्या भारतीय वायुसेना इन्हें प्रिक्योर करना चाहती है, क्या इस तरह की कोई सीक्रेट डील हो गई है अमेरिका और भारत के बीच में जिसमें मीडिएटर है इसराइल और इसराइल ही अमेरिका के सारे प्लान भारत को बता रहा है। तो दोस्तों हो सकता है कि ऐसा कुछ हो, लेकिन मैं आपको बता दूं कि भारतीय वायुसेना पहले ही कह चुकी है कि हम किसी भी दूसरे देश से कोई भी स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं खरीदेंगे, हम लोग पूरा फोकस कर रहे हैं हमारे खुद के स्वदेशी AMCA के ऊपर। जी हाँ, वैसे इस तरह का कोई प्लान नहीं है। 120 की संख्या में हमारी एयरफोर्स को AMCA चाहिए जिसके ऊपर काम तेज़ी से चल रहा है। इसके अतिरिक्त कोई दूसरा प्लान भारतीय वायुसेना का नहीं था। लेकिन इस तरह की इमेजेस जब आती हैं तो कुछ ना कुछ सवाल अपने आप में खड़ा कर देती हैं। हालांकि जो कुछ भी होगा आने वाले समय में हमें पता चल ही जाएगा। वैसे मैं अभी भी आपको बता दूं कि यहाँ पर F35 के बजाय एफ फिफ्टीन ई एक्स का ज़्यादा चांसेस बनता है कि भारतीय वायुसेना प्रिक्योर कर ले, छोटे नंबर में ही सही लेकिन कर ले। F35 मुझे भी नहीं लगता कि भारतीय वायुसेना खरीदेगी, ये किसी तरह का कोई इंटरेस्ट जाहिर करेगी, नहीं लगता मुझे। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।